निगम भिलाई छेतर के वाड तेरा कोहका के मंगल बाजार पुरानी बस्ती में अमरित मिश्चन 2 के तहट पानी टंकी बनाई गई थी आज इस पानी के टंकी के आउट लेट पाइप से रोजाना लाखो लीटर पानी पाइप लिकेज होने की वज़ा से बरबाद हो रहा है जिसके जानकारी होने के बावजूद भी निगम प्रशासन मौन है नगरपालिक निगम भिलाई छेतर के वाड 13 कोहका की यह तस्वीर आपको सोचने पर मजबूर कर देगी जहां एक और निगम भिलाई अपने पूरे छेतर में शुद्ध पेजल उपलब्द कराने के लिए हजारों तरह के हतकंडे अपना रहा है तो वहीं दूसरी तरफ निगम के अधिकारी अपनी कारेशली की वज़े से विवादों की घेरे में बने हुए हैं दरसल वाड 13 कोहका में मंगल बजार पुरानी बस्ती में यह तंकी अमरित मिशन 2 योजना के तहद बनाई गई थी जिसके चंद महिनों बाद से ही टंकी के आउट्रेट पाइप में यह लीकेज हो गया और तब से लेकर आज तक इस छेतर में पानी की सप्लाई टेंकरों के माध्यम से की जा रही है परन्तु निगम के अधिकारियों या छेतर के जन प्रतिनिधी यह सभी इसे देखकर अपनी आखे मूंदे बैठे हुए है ऐसा लगता है इन्हें पानी की बरबादी से कोई फरक नहीं पड़ता है कि एक दिन में कितने लाख लीटर पानी निगम की अधिकारियों और जन प्रतिनिधी की लापरवाही से बरबाद हो रहा है गोका विकास समिती ने इस पर आपती दर्श कराते हुए अपनी समवेदानाएं वेक्ट की है और निगम से गोहार लगाई है कि इसे जल से जल ठीक किया जाए पानी वेष्ट हो रहा है तो इसको कौन जो आपते हैं निगम अले अपरेटर उनकों कई बार बोला है उन्होंने बोले कि ना मैं उपर अपर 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 बोल चुकां कर गई लेकिन मेरे बास उंदे निगर बोलते हैं तो इसमें आप ही लोग बताई क्या करें हम लोग हम दोएं वे कि इसको जल् antisco सट जोड़ी डॉल लेकिए अपना कार पुरा कॉरी करें ताकि लाखों लाखों लीड़े पानी बरबाद हो रहा है तो बराद ना होगह कई समय महींनों से यहां जो जो फानि का बर्बादी हो रहा उसके बारे में जो यहां के य सब्ड़प से पानी गय न उब्रें, मोती मानुस चुन, जब तक हमारे पास प्राकृतिक संपदा का अपार भंडारन रहता है, तब तक हम उसकी value नहीं समझते, लेकिन जब वही प्राकृतिक संपदा हमारे से दूर होती जाती है, तब हम को उसकी value पता चलती है, आज इसी तरह का कुछ द बावागमन है मैं निश्चित तोर पर कह सकता हूं कि जन परतिनीधी भी इस चीज को देख चुके हैं लेकिन पता नहीं क्यों नदर अंदाज किया जा रहा है लेकिन इसको हम जैसे जन्मानस के द्वारा और कुछ काज समिती के द्वारा खासकर इसको हाइलाइट किया गया ह है इसको दिखाया गया है और इस पर संग्यान ले हमारे जिम्मेदारों को भी बहुत काम रहता है लेकिन यह सबसे जरूरी काम में आता है क्योंकि इतनी बरसात इतनी पानी होने के बावजूत हमारे अगर पुरानी बस्ती एरिया में अगर टंकी चल रहा है अगर टैंकर चल रहा है लोग टैंकर से पानी भरने को मजबूर है तो कहीं नहीं हमारे साशन प्रसाशन की लपरवाही है इतना कहते हुए मैं अपना भानी विराल धन्यवाद हम यहां पर इसलिए खड़े हुए हैं यह जो आप पानी की देख रहे हैं यह दो साल से चालू हुई है ले तो यह जो अवयवस्था है पिछले 6 मैनों से ना निगम अधिकारियों को दिख रही है यहां का जो ऑपरेटर है वो ऑपरेटर को कई बार यहां के रहवाजियों ने सिकायत की है उसके बावजुद इसके कारवाई नहीं हो रही है इसमें नुकसान सबसे ज़्यादा यह ह आज वैसे भी प्रिथवी पे 2% पानी पीने योग्या है लेकिन क्या हो रहा है कि वो 2% पानी में भी हमको जो पानी बचाना है हम उसके प्रति जागरुकी नहीं है ऑपरेटर लोग 2-2 घंटे-5 घंटा तक नल खोल के रखते हैं जबकि लोगों को आदे घंटे में देख लो तरमिल नाडू देख लो वहां पर पानी भूजल इस्तर जो कम हो गया हमारे 36 गड़ में और हमारे देश में यह प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए तो इसके लिए हम यहां पर विकास समीती के तरफ से कोका विकास समीती की तरफ से सभी लोग खड़े हैं तो हम आखो लीटर पानी बरबाद कर रही है और विडम बना तो देखिए इसके बारे में नेगम के अधिकारियों को भी पता है और छेत्र के जन प्रतिनिधी को भी बावजूद इसके इसकी सुद लेने वाला कोई नहीं है और यह सभी लोग मूख दर्शक बने बैठे हुए है क्रेंडेCN News के लिए भिलाई से संतोष शर्मागी रिपोर्ट